सब्जियों का मतंजन हो, हरी चटनी हो, तंदूरी रोटी हो और साथ में अचार हो तो खाने का मज़ा दोबाला हो जाता है। Asalam O Alikum Viewers, आज हम घरों में बनने वाला रिवायती पकवान सब्जियों का मतंजन या mix vegetables बनाएंगे। इसके लिए मैंने गाजर, मटर, आलू, शलजम और बैंगन का इस्तेमाल किया। आप चाहे तो गोभी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सब्जियों को क्यूब कट में इस तरह से काटेंगे। एक पैन में आधा कप घी डालेंगे और उसे हल्की आंच पे गरम करेंगे और साथ ही बारीक प्याज स्लाइस में कट करके डालेंगे और दो से तीन मिनट प्याज को सौते करेंगे। अब दरमियाने साइज़ का एक टमाटर कद्दूकश करके डालेंगे। एक खाने का चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे और हल्की आंच पे ही सब्जियों के मसाले को भूनेंगे। हस्बे ज़ायका नमक शामिल करेंगे। एक चाय का चम्मच लाल मिर्च का पाउडर शामिल करेंगे। आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर शामिल करेंगे और तीन से चार बारीक हरी मिर्चें काट के शामिल करेंगे। इससे सब्जियों का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। हल्की आंच पे ही सब्जियों के मसाले की भुनाई करेंगे। अगर मसाला नीचे लगे तो थोड़ा सा पानी शामिल करके फिर भुनाई कर सकते हैं। एक चाय का चम्मच सूखा धनिया पाउडर डालेंगे, इससे खुशबू बहुत अच्छी आएगी और फिर से इसको मसाले के साथ ही भुनेंगे। अब इसमें सब्जियां शामिल करेंगे और इस मसाले के साथ ही सब्जियों की दो से तीन मिनट तक हल्की आंच पे भुनाई करेंगे। सब्जियों को गलाने के लिए आधा कप पानी का शामिल करेंगे और तेज़ आंच पर एक बॉयल आने देंगे। अब आंच हल्की करेंगे और कवर करके रखेंगे और सब्जियों के गलने तक पकाएंगे। तीस से पैंतीस मिनट बाद देखें सब्जियां माशाल्लाह हमारी बहुत अच्छी तरह से गल चुकी हैं और पानी भी इनका ड्राई हो चुका है। सब्जियों को बिल्कुल हल्के हाथों से हिलाएंगे ताकि सब्जियों की नेचुरल लुक ख़राब ना हो। ये देखें कितनी अच्छी तरह से गल चुकी हैं। सब्जियों का मतंजन हमने बग़ैर प्रेशर कुकर के हल्की आंच पे बनाया है। अब इसमें एक चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे, एक चाय का चम्मच कसूरी मेथी शामिल करेंगे, एक चम्मच देसी घी या मक्खन का शामिल करेंगे और हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। आंच नीचे से बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए कवर करके रखेंगे। गाजरों की मिठास को कम करने के लिए कसूरी मेथी शामिल की जाती है। अब इसमें फ्रेश धनिया डालेंगे। mix sabzi या मतंजन बहुत मज़े का तैयार हुआ है और इसको अब मैं घर की तंदूरी रोटी के साथ सर्व करूँगी। आम रोटी बनाने के लिए जैसे हम आटा गूंथते हैं सेम ऐसे ही इसका आटा हमने गूंदना है और बेल कर एक साइड से पानी लगाना है और जो पानी वाली साइड है उसको हम गरम-गरम तवे पे रख देंगे तो इस तरह से इसके बबल्स बन जाएंगे और तवे को उल्टा कर देंगे। ये देखें कितनी अच्छी तंदूरी रोटी बन के तैयार हुई है। हल्की आंच पर और स्टीम में ये सब्ज़ी पक के बहुत मज़े की तैयार हुई है। ना इसकी लुक चेंज हुई है और ना इसका कलर चेंज हुआ है, सब कुछ इसका नेचुरल है और टेस्ट भी इसका बहुत मज़े का बना है। आप लोग भी सब्ज़ी इस तरह से बनाएं और एंजॉय करें और मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें।